एक बात अपने जीवन में सदा उतार करें, घर में अगर तुलसी का क्यारा है, तो तुलसी महराणी हमें ये पता देती है कि हमरे घर में सुक आने वाला है कि दुख आने वाला है। जैसे शनी अपना प्रकुरूप दे रहा है या शनी उतर रहा है, ये किसी से पूछने की जरुवत नहीं पड़ती है, अपने आप मालूम पड़ जाता है। कैसे शनी कथा अगर आपने से सुनी हो, तो उसमें व्याक्ठान आता है शनी कथा में, पाओं की चपल बार-बार त कमर से मीचे जो बस्त्र पहने हो, वो फट रहे हो, कहीं पजामा है, धोती है, आदिक बस्त्र है, कपड़े हैं, वो अपने आप फट, आज के जमाने में तो फटे फटा है पहनते हैं लोग, फैसनी, उसकी गारंटी नहां, उसका हम बढ़न नहीं करा हम, जब पहनते हम तो उसमें लग जाता है कि सनी पहले सी लग गया बापड़ा, उनके पहने से तो पाने पड़े, शनी का नियम है, सनी कता कती है, पाउं की चपल बार बार तूट रही हो, गिस गई हो, बद्दी तूट रही हो, कुछ कर रही हो, और अगर कमर से नीचे जो वस्त्र पहने हो वो अपने अफट रहे हो, समझ ले रहे हो, कि शनी पाउं से प्रविश कर रहा है, मतलब अपनी प्रखरता शनी दिखा रहा है, किसी मंदिर में गए, महाराजा, और वहाँ जाने पर चपल चली गए, तो समझ लेना, शनी की कूद रश्टी अब पढ़ना बन होना चलू हो कितना संदर कहा है महाराज, जोता, चपल, आज के जमाने में तो फेसन हो गई साहव, घर की चपल अलग होती है, भार की चपल लेनग होती है, लोग घर में चपल किचिन तक में पहन के जाते हैं, अरे पानी ले जा उसी योड से है, रश्ओускाण का परसाद बन बाएज, ज जरूर देखना एक वह बूड़ी मां कित्ती बार किचिन में चप्पल पेन कर गई मुझे जरूर फोन करकर बताना कि बूड़ी मां रसोई घर में आज भी बिना चप्पल के जाती है और बहुन की कहीं एडी भी फट जाए ठंड नी बेट जाए इसलिए ये रसोई घर तक मे कि चप्पल पेन कर जाती है फोरे नरायन की कथा पढ़ना अ चनी महाराज की कथा पढ़ना और गरुन कुराण की कथा पढ़ना जिन जिन कथाओं का मध्यक्ठान कराम उसको पढ़ना ज़रूर हो क्या लिखा है घर के अंदर जब चप्पल जाती है रोग बिमारी कष्ट तकलीप चालू हो जाती है तुमने चप्पल क्यों पेनी ठंड नहीं बेड़ जाए रोग नहीं बेड़ जाए घर के अंदर उतना बढ़ गए एक कालीन बिछा दो एक धरी बिछा दो मोटा आसन जरूर है कि कई कई लोगों को थामनी यह भी देखा कि कालीन पर भी चप्पल पेन की चल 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 और बिरहाम मनों को भोजन परोसर है गुरुजन को भोजन परोसर है हाकुर्जी की थाली बना रहा है हाकुर्जी का थाल लगा रहा है तो भी चप्पल है पाओ तेरा क्या हो रे जाय यहीं पर, फिर कुंडल और नगीनाक्या, हरी नाम नहीं तो जीनाक्या। अभी भी सुधर जाव रे, अभी भी सुधर जाओ नी शुधरो तो सिधर जावरे, या तो सुधरो नी तो सिधरो। कोड़ा सुधरो, रसोई thieves में अनपुर्णा रहती है। रसोई घर में शिमाबन की कता कती है j Verein, भगवान संकर को मां जगजनी भोजन करा रही थी संकर जी ना वर मांगा था मनपूर्णा तो मेरे घर के बच्चों का भरण को सणकर रही है इस मरत्यु क्में जितने मनश जणमलेते हैं ये मेरे पुत्र कहलाते हैं सपक्र। ने कहा जिन्टा करना भोले नाथ जिस जगहाँ पर एक इस्त्री बेटी कन्या या घरी की बहु या बूडी मा भोजन बनाएगी उस जगहाँ पर में अन्पूर्णा उसके शरीड में प्रवेश करूंगी रसोई घर रसोई घर नहीं होगा वो मेरा और तुमारा मंदिर कर अब मंदिर में खड़े हो कि आप भोजन बना लिए मोटा सा संदक लो चपल की जरूवती नहीं है कि शिनीमत भागवत कथा कर रही है तुलसी का मात्रिस तो शनी अपनी दृष्टी बता देता है आस्तर करता है जब घर के अंदर प्रवेश करने के जब आप घर में प्रवेश करें तो ए या तीन कदम के अंदर चपल उतर जाना चाहिए घर के अंदर में और उसके बाद अगर चपल अंदर प्रवेश कर रही है तो राहू के दो शनी के साथ प्रवेश करते हैं जिसके घर में बिमारी कभी पीछा नहीं छोड़ती शनी कथा सूर्य की कथा का इसमर्ण करिए आप पूजन कर रहा है पाट कर रहा है तो भी तुलसी के दल सूख रहे हैं तुलसी बता देगी कि तुमारे घर में तकलीफ आने वाली है कष्ट आने वाला है सूख रही है किसी ने जरूर कुछ ना कुछ ऐसा है कि इसमें घर में कुछ तकलीफ आईगी तुमने लगाया तुलसा महाराणी बता देती है कि कश्क है और जिस गमले की तुलसा घेर घमोर हो फलित तो हो आनंद में हो तो उस घर में फिर दुख नहीं आता सम्रद्धी की खुद बरती चलिए जिन शंकर भगवान को आप जल चड़ाते हो जिन ठाकुर्जी से आप लाड़ लड़ाते हो जिन भगवान कृष्ण का आप इस्मिन करते हो राधारानी का आप नाम जाप करते हो जिस परमात्मा का आप भजन कर रहे हो किरतन कर रहे हो नाम जाप कर रहे हो उससे तुमारा ए जैसे ही आपके प्राण छूटे और छूटते से ही आप जब गए जाते ही आप कहोगे कि कृष्ण से मेरा ये संबंद है वो मेरा पुत्र वो मेरा भाई वो मेरा बेटा वो मेरा सगा वो मेरा विष्टेदार वो मेरा कुटुम्बी वो मेरा पुत्र जब कहो गए तो तुरन प्रवेश हो जाए महाराद भगवान से संबंदो नाट जाए कई लोग भगवान को सुवेरे से रिजहाने बेटते हैं तो भगवान को बनी बनाई बात कहते हैं यह पाठ कर लो यह पाठ कर लो यह पाठ कर लो यह स्तूति कर लो सारा बना बनाया तुमने अपने दिल से कौन सी स्तूति गाई तुमने अपने दिल से कौन सा भगवान को निवेदन करा कौन सा नमन करा बस सुवेरे उठना है नाना है भगवान के सामने जाना है भगवान को तो निलाना है कपड़ पेनाना अगरवत्ति लगाना है थोड़ा सा सक्तर का भोग लगाना है तुरो से इतनी सबस्कारी में एक मठरी एक खुरमा और रोज मठरी खुरमा एक साथ नहीं रखती वह तो आज दिन मठरी का फोग लगा दिए तल खुरमे का लगाई परसो गुजिया का परसो पपड़िया का कोई डबें भरे-बराये रखें रख दिया और एक लड़ो रोज लगा देगी इतना बड़ त स्री सिवाय दोस्तों हर हर महादे हमारे यूट्यू चैनल में आपका स्वागत है अब पंडित परदित निश्रा जी के मुख से अच्छी कुपाय के बारे में जानिये और अगर चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो आवस्य करें इसी तरह बताये गए स्री सिव हर हर महादे घर घर महादे